नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो हमारा electrical wiring का class 5 है और आज के इस क्लास में हम सीखेंगे कि किस प्रकार से कोई भी limit switch का कनेक्शन किसी भी सर्किट में करेंगे। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर मैंने आपको limit switch दिखाया हूँ, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों, जो हमारा limit switch होता है वो सेम टू सेम एक पुश बटन के जैसे होता है। जैसे कि आप देखते होंगे कि जो हमारा पुश बटन है उस पुश बटन के पीछे में हम कुछ एलिमेंट लगाते हैं जो कि N O N C element होता है। उसी प्रकार से हमारा जो limit switch होता है उसमें भी N O N C element होता है। अब ये जो हमारा पुश बटन है इसके पीछे में जो कॉन्टैक्ट लगे होते हैं उनको चेंज करने के लिए हमें इस पुश बटन को प्रेस करना पड़ता है। सेम टू सेम हमारे limit switch को भी हमें किसी ना किसी ऑब्जेक्ट से इसको प्रेस करना पड़ेगा, यानी कि जैसे ही कोई ऑब्जेक्ट आके हमारा जो limit switch का प्लंजर है इस प्लंजर को प्रेस करता है तो इस limit switch के अंदर जो एलिमेंट है वो चेंज हो जाएंगे, यानी कि इसके जो कॉन्टैक्ट है N O N C contact वो चेंज हो जाएंगे। दोस्तों, जिस प्रकार से पुश बटन में दो प्रकार के कॉन्टैक्ट आते हैं, एन ओ कॉन्टैक्ट और एक एन सी कॉन्टैक्ट, उसी प्रकार से हमारा जो limit switch होता है इस limit switch में भी दो प्रकार के कॉन्टैक्ट आते हैं, एक एन ओ कॉन्टैक्ट और दूसरा एन सी कॉन्टैक्ट। ठीक है दोस्तों, ये जो आप सिंबल देख रहे हैं ये हमारे limit switch का सिंबल होता है। अब दोस्तों देखिए, जो हमारा limit switch होता है इस limit switch के अंदर जो कॉन्टैक्ट होते हैं यानी कि टर्मिनल होते हैं वो तीन टाइप के आते हैं। पहला टाइप का जो limit switch होता है उसके अंदर केवल आपको दो टर्मिनल मिलेगा और यदि आपको दो टर्मिनल मिलता है तो उसमें से केवल आपको एनओ कॉन्टैक्ट या फिर एनसी कॉन्टैक्ट मिलेगा, यानी कि या तो एनओ कॉन्टैक्ट होगा आपके limit switch के अंदर या फिर एनसी कॉन्टैक्ट होगा। ठीक है दोस्तों, अब किसी किसी limit switch में आपको तीन टर्मिनल भी मिल जाएगा। यदि आपके limit switch में तीन टर्मिनल दिया जाता है तो उसमें से एक टर्मिनल कॉमन के लिए होगा, एक एनओ के लिए और एक एनसी के लिए होगा। ठीक है, उसके बाद में किसी किसी limit switch में आपको चार टर्मिनल भी मिल जाएगा। जैसे कि आप इस limit switch में देख सकते हैं, ये जो हमारा limit switch है इसमें चार टर्मिनल दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक दो टर्मिनल हमारा एनसी कॉन्टैक्ट है, तीन नंबर और चार नंबर टर्मिनल हमारा एनओ कॉन्टैक्ट है। ठीक है, अब दोस्तों एक चीज और देखिएगा, ये जो हमारा limit switch है इसमें यहाँ पे फाइव ए लिखा हुआ है। फाइव ए का मतलब है पाँच एम्पियर तक हम लोड डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे दो सौ पचास वी ए सी भी लिखा हुआ है, यानी कि इस limit switch में हम 250 वोल्ट तक वोल्टेज को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे एसी पावर सप्लाई लिखा हुआ है, आप चाहें तो इस limit switch को डीसी पावर सप्लाई से भी कनेक्शन कर सकते हैं, लेकिन वोल्टेज रेटिंग सेम होगा। ठीक है, ज़्यादा वोल्टेज रेटिंग का उपयोग ना करिएगा। अब दोस्तों देखिए, यदि आपको इस limit switch के द्वारा कोई लोड को कनेक्ट करना है और उस लोड का रेटिंग कम है, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये जो हमारा limit switch है इस limit switch में हम पाँच एम्पियर तक लोड को कनेक्ट कर सकते हैं। तो यदि आपका जो लोड है वो कम है तो हम क्या करते हैं, limit switch के द्वारा डायरेक्ट कनेक्शन कर देते हैं। अगर हमारा लोड ज़्यादा है तो हमें वहाँ पे कॉन्टेक्टर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, अब मान लेते हैं दोस्तों यहाँ पे हमारे पास कुछ लैंप है जिसको हमें इस limit switch के द्वारा कनेक्शन करना है। तो यहाँ पे मैं आपको कनेक्शन करके दिखा देता हूँ। आप जैसा कि देख सकते हैं जो हमारा limit switch होता है जिसमें दो टर्मिनल होते हैं उसमें कनेक्शन कुछ इस प्रकार से करेंगे।
इसमें हम क्या करते हैं, जो हमारा limit switch है उसको डायरेक्ट पावर सप्लाई दे देंगे और आउटगोइंग टर्मिनल से पावर सप्लाई को ले जाके हमारा जो लैंप है उसको कनेक्ट कर देंगे, ठीक है, और न्यूट्रल सप्लाई को डायरेक्टली दे देते हैं। अब यहाँ पे जो सेकेंड डायग्राम है, इस डायग्राम में आप देख सकते हो कि जो हमारा limit switch है उसमें तीन टर्मिनल है। तीन टर्मिनल में हम क्या करते हैं, जो फेज सप्लाई है उसको ले जाके कॉमन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देते हैं। अब एनसी कॉन्टैक्ट के साथ में एक येलो लैंप को कनेक्ट किया गया और एनओ कॉन्टैक्ट के साथ में एक रेड लैंप को कनेक्ट किया गया है, ठीक है। इसी प्रकार से जो हमारा तीसरा डायग्राम है, इस डायग्राम में आप देख सकते हो जो हमारा limit switch है उसमें चार टर्मिनल है। अब इनमें हमने दो इंडिकेशन लैंप का उपयोग किया और हर एक कॉन्टेक्ट के लिए अलग-अलग इंडिकेशन लैंप का उपयोग किया गया है। दोस्तों यहाँ पे आप एक चीज़ देख सकते हैं कि यहाँ पे हम दो अलग-अलग पावर सोर्स को भी उपयोग कर सकते हैं यदि आपका कॉन्टेक्ट अलग-अलग है तो। अब चलिए दोस्तों, यहाँ पे जो हमने सर्किट डायग्राम बनाए हैं वो किस प्रकार से वर्क करेगा एक बार समझ लेते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले पावर सप्लाई को ऑन कर देते हैं। जैसे ही हम पावर सप्लाई को ऑन करते हैं तो ये जो हमारा एनसी कॉन्टेक्ट से लैंप जुड़े हुए हैं वो ऑन हो जाते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो ये वाला लैंप ग्लो हो गया, ये वाली लैंप ग्लो हो गई और ये वाली लैंप ग्लो हो गई। यहाँ पे जो हमारा इंडिकेशन लैंप है ये ग्लो इसलिए हो रहे हैं क्योंकि हमने यहाँ पे एनसी कॉन्टेक्ट का इस्तेमाल किए हैं, यानी कि limit switch का जो एनसी कॉन्टेक्ट है उसके साथ हमने कनेक्शन किए इन लैंप का, ये वाली लैंप, ये वाली और ये वाली, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा एनओ कॉन्टेक्ट के द्वारा जो लैंप कनेक्ट है वो ग्लो नहीं कर रहे हैं। अब जैसे ही हम limit switch को प्रेस करते हैं तो जो हमारा लैंप ग्लो हो रही थी वो बंद हो जाती है। इसी प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हैं, पहले हमारा ये वाली लैंप ग्लो हो रही थी, अब जैसे ही हमने limit switch को प्रेस किए तो ये वाला लैंप हमारा ग्लो होने लगा। इसके बाद में यहाँ पे जो हमारा limit switch है इसको प्रेस करने के बाद में ये वाला लैंप ग्लो हो रही है। इसके पहले हमारा ये वाली लैंप ग्लो हो रही थी जब हम limit switch को प्रेस नहीं किए थे। इसको प्रेस करने के बाद ये वाली लैंप ग्लो होने लगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप बेसिक wiring समझ गए होंगे कि किस प्रकार से हम limit switch का wiring करेंगे और किस प्रकार से हम लोड को कनेक्ट करेंगे। यहाँ पे जो wiring मैंने बताया आपको बहुत ही बेसिक बताया। अब यहाँ पे जो हमारा wiring का लेवल है उसको थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं। यहाँ पे हमारे पास एक ड्यूअल स्टार्टर है। अब जो हमारा ड्यूअल स्टार्टर है एक मोटर के लिए इस्तेमाल किया गया है और मोटर को चालू और बंद करने के लिए ये कॉन्टेक्टर इस्तेमाल किया गया है। अब यहाँ पे मैं यदि आपको एक लॉजिक देता हूँ कि आपको यहाँ पे मोटर को बंद करना है एक limit switch के द्वारा, यानी कि जैसे ही limit switch प्रेस हो तो आपका मोटर बंद हो जाना चाहिए। तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा कि आपका जो limit switch है उसको इस कॉन्टेक्टर के सीरीज में कनेक्ट करना है, यानी कि यहाँ पे कनेक्ट कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको एक और लॉजिक दे देता हूँ कि आपको यहाँ पे एक और limit switch का कनेक्शन करना है, जिससे कि यदि इन दोनों limit switch में से कोई भी limit switch प्रेस हो जाए तो आपका मोटर बंद हो जाना चाहिए। तो उसके लिए भी आपको क्या करना पड़ेगा कि आपका जो limit switch है उसको भी इसके सीरीज में कनेक्ट करना है, यानी कि कॉन्टेक्टर के सीरीज में कनेक्ट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने दो limit switch को सीरीज में कनेक्ट कर दिया है। अब यहाँ पे यदि आपको मोटर को चालू करना है तो आपको ये पुश बटन को प्रेस करना पड़ेगा। इसको प्रेस करोगे तो आपका जो मोटर है वो स्टार्ट हो जाएगी। अब यदि आपका जो मोटर है वो मोमेंटम करता है, यानी कि कोई ऑब्जेक्ट को मूव कराता है, तो वो जो ऑब्जेक्ट मूव होगा, यदि वो जाके इन दोनों limit switch में से किसी भी limit switch को प्रेस करता है तो आपका जो मोटर है वो बंद हो जाएगी, ठीक है।
अब चलिए, अब यहाँ पे मैं आपको एक और ड्यूअल स्टार्टर दे देता हूँ और आपको ये कहता हूँ कि आपको यहाँ पे limit switch का connection करना है और वो जो limit switch है यदि वो प्रेस होता है तो आपका जो ये वाला कॉन्टेक्टर है वो स्टार्ट हो जाना चाहिए, यानी कि मोटर स्टार्ट हो जाना चाहिए। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जो आपका limit switch है उसको स्टार्ट पुश बटन के पैरेलल में कनेक्ट करना है। पैरेलल में इसलिए कनेक्ट करें क्योंकि हम यहाँ पे मोटर को स्टार्ट करना चाह रहे हैं, यानी कि स्टार्टिंग कमांड देना चाह रहे हैं, इसीलिए हम यहाँ पे पैरेलल में connection कर रहे हैं। यहाँ पर हमने limit switch ले लिया। अब ये जो हमारा limit switch है इसके connection के लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा पुश बटन है इसके पैरेलल में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। अब यहाँ पे यदि हमारा ये वाला limit switch प्रेस होता है तो क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए सीधे कॉन्टेक्टर में चली जाएगी और जो हमारा कॉन्टेक्टर है वो ऑपरेट हो जाएगा, यानी कि स्टार्ट हो जाएगा। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे जो सर्किट डायग्राम है मैं इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर देता हूँ और मॉडिफाई करने के बाद एक डायग्राम बना दिया। दोस्तों यहाँ पे जो आप सर्किट डायग्राम देख रहे हैं ये रिवर्स फॉरवर्ड ड्यूअल स्टार्टर का है, जिसमें दो limit switch का उपयोग किया गया है, ठीक है। अब दोस्तों देखिएगा यहाँ पे जो ये वाला कॉन्टेक्टर है ये हमारा फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर हो जाएगा और ये वाला रिवर्स कॉन्टेक्टर। अब यहाँ पे आप दो limit switch देख सकते हैं। यहाँ पे जो पहला limit switch है ये वाली, ये हमारा फॉरवर्ड के लिए हो जाएगा और ये वाली रिवर्स के लिए, यानी कि जब हम मोटर को स्टार्ट करेंगे तो कोई मूविंग ऑब्जेक्ट क्या होगा, आगे फॉरवर्ड होगा और आगे जाने के बाद इस limit switch को प्रेस करेगा। अब जैसे ही इस limit switch को प्रेस करता है तो ये जो हमारा कॉन्टैक्ट है वो ब्रेक हो जाएगा और ब्रेक होने के बाद पावर सप्लाई इसमें जाना बंद हो जाएगी, जिसके कारण से ये जो हमारा फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर है ये बंद हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद में अब यदि हमें मोटर को रिवर्स डायरेक्शन में चलाना है तो इस पुश बटन को प्रेस करना पड़ेगा। इसको प्रेस करेंगे तो पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए इस कॉन्टेक्टर में चली जाएगी। अब हमारा जो मोटर है वो रिवर्स डायरेक्शन में चलेगा और रिवर्स डायरेक्शन में आने के बाद जो हमारा मूविंग ऑब्जेक्ट है वो आके इस limit switch को प्रेस करेगा। इसको प्रेस करने पे ये जो कॉन्टैक्ट है वो चेंज हो जाएगा और चेंज होने पे क्या होगा, ये एनओ बन जाएगा और एनओ बनने पे क्या होगा, पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं हो पाएगा और ये जो कॉन्टेक्टर है वो ऑफ हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो कुछ इस प्रकार से हम रिवर्स फॉरवर्ड ड्यूअल स्टार्टर का connection करते हैं, ठीक है। अब चलिए दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक छोटा सा वीडियो दिखाता हूँ और उस वीडियो को देखने के बाद उसके लिए हम एक लॉजिक को डेवलप करेंगे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो कि एक कन्वेयर बेल्ट है, इस कन्वेयर बेल्ट के ऊपर में एक बॉक्स रखा गया है। अब ये जो बॉक्स है उसके आगे में यहाँ पे एक limit switch रखा गया। अब जैसे ये बॉक्स आके limit switch को प्रेस करेगा तो हमारा जो कन्वेयर बेल्ट है वो बंद हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे एक हापर है, हापर से कुछ मटेरियल गिरेगा और ये बॉक्स को फिल करेगा, ठीक है। तो इसके लिए हमें यहाँ पे लॉजिक को डेवलप करना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखे थे कि जो हमारा कन्वेयर बेल्ट है उसके लिए एक स्टार्टर चाहिए, तो यहाँ पर हमने एक स्टार्टर ऑलरेडी बना चुके हैं जो कि ड्यूअल स्टार्टर है। अब यहाँ पर आपने देखे थे कि जो हमारा बॉक्स है यदि वो मूवमेंट करते हुए आ रहा है और जो हमारा limit switch है उसको प्रेस करेगा तो हमारा जो कॉन्टेक्टर है यानी कि बेल्ट है वो बंद हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे हमें एक limit switch का उपयोग करना पड़ेगा। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यदि आपको मोटर को बंद करना है तो आपको कॉन्टेक्टर के सीरीज में limit switch को कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर मैंने आपको connection करके दिखा दिया। उसके बाद में यहाँ पर हमने देखे थे कि जो हमारा बॉक्स है वो आके इससे टकराता है और टकराने के बाद हमारा जो हापर है वो स्टार्ट हो जाता है, यानी कि हापर का जो गेट है वो खुल जाता है और जो कुछ मटेरियल है वो आके फिल करता है हमारे बॉक्स को। तो यहाँ पे दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो हम limit switch इस्तेमाल करेंगे उसमें दो कॉन्टैक्ट होना चाहिए, एक एनओ कॉन्टैक्ट और दूसरा एनसी कॉन्टैक्ट। तो यहाँ पर हमने दो कॉन्टैक्ट वाला limit switch को कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए, ये जो हापर है उसका जो गेट है उसको खोलने बंद करने के लिए कुछ ना कुछ मोटर लगा होगा। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं कि जो मोटर लगाया गया उसके लिए कॉन्टेक्टर इस्तेमाल किया गया है, उसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक कॉन्टेक्टर ले लेंगे। ये हमारा हापर के लिए कॉन्टेक्टर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो हमारा limit switch है इसको पावर सप्लाई देना है। तो इसको पावर सप्लाई देने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लेके जाएंगे और इसको ले आके हमारा जो limit switch है उसको पावर सप्लाई दे देंगे। तो यहाँ पे जो हमारा लॉजिक था उसके हिसाब से यहाँ पे डायग्राम बन चुका है। जैसे कि आप देख सकते हो, यदि हमें इस कॉन्टेक्टर को यानी कि बेल्ट को चालू करना है तो हमें इस पुश बटन को प्रेस करना पड़ेगा। जैसे ही हम इसको प्रेस करेंगे तो क्या होगा, हमारा जो कॉन्टेक्टर है वो स्टार्ट हो जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हो पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो हो रहा है और ये जो कॉन्टेक्टर है वो स्टार्ट हो गई है। अब यहाँ पे जैसे ही बॉक्स आके इस limit switch को प्रेस करता है तो हमारा जो ये वाला कॉन्टेक्टर था वो ऑफ हो गया और ये वाला कॉन्टेक्टर ऑन हो गया। ये जो कॉन्टेक्टर इस्तेमाल किया गया था वो हापर के गेट के लिए इस्तेमाल किया गया था, जिससे क्या होगा, गेट हमारा खुल जाएगा और कुछ मटेरियल जो रखे गए थे उसके ऊपर में वो फिल कर देगा हमारे बॉक्स को। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि किस प्रकार से हम लॉजिक के हिसाब से कनेक्शन करते हैं। तो दोस्तों आज के इस क्लास को हम यहीं पे रोक देते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम किसी और टॉपिक पे wiring करना सीखेंगे। दोस्तों यदि आपको इस वीडियो पे किसी प्रकार का डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।